मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले के सहजपुर गाँव के सरकारी स्कूल की प्रिंसिपल लक्ष्मी पोर्ते खुद साफ सफाई करने में भरोसा रखती हैं। लक्ष्मी पोर्ते ऐसा तकरीबन दो दशक से कर रही हैं। प्रिंसिपल होते हुए भी वे खुद ही पूरे स्कूल में झाड़ू लगाती हैं और टॉयलेट भी साफ करती हैं। पोर्ते के मुताबिक जब सन 2000 में उन्होंने इस स्कूल को ज्वाइन किया था, तब से ही उनका पूरा ध्यान सफाई पर है।
सन 2000 में सर मैंने यहाँ ज्वाइन किया था। उस समय मैंने विद्यालय की स्थिति देखी थी, एकदम दयनीय स्थिति थी कि बहुत गंदगी से पड़ा हुआ ये विद्यालय था। उसी दिन मैंने संकल्प लिया था कि इस विद्यालय को मैं एक स्वच्छ विद्यालय बनाऊँगी और बच्चों के प्रति, गाँव के नागरिकों के प्रति, सबके प्रति एक स्वच्छता का अभियान चलाऊँगी और मैंने ये कार्य तभी से शुरू किया है।
पोर्ते बताती हैं कि शुरुआत में उन्हें सफाई के प्रति जागरूकता फैलाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा।
बहुत कठिन चुनौतियों का सामना मुझे पूर्व में करना पड़ा। गाँव के लोग बोले कि मैडम शौचालय साफ करती हैं तो इनको छूना नहीं, कई बार ऐसा भी कहा गया, पर मैंने उसको ध्यान नहीं दिया। मैं अपने मिशन में आगे बढ़ती चली गई। अब तो ये कंडीशन है कि मेरे यदि कोई पालक भी आए हैं और वो देख रहे हैं कि मैडम शौचालय में पानी डाल रही हैं तो वो बाल्टी लेकर के आते हैं। अब ये स्थिति हो गई, इस तरह वो प्रेरित हो गए हैं।
काफी मेहनत के बाद पोर्ते की कोशिशों को कामयाबी मिली। गाँव के लोग भी उनसे जुड़ने लगे तो पूरे गाँव के लिए सफाई मिशन बन गया।
ये स्वच्छता अभियान हम अपने सारे शिक्षकों के साथ ग्राम भ्रमण करके भी चलाते हैं। एक रैली के माध्यम से स्वच्छता का हम कई बार संदेश दिया दिया है, मेरे द्वारा दिया गया है कि जो गाँव में आजू बाजू नालियाँ हैं इनको आप साफ स्वच्छ रखें। तो कहीं ना कहीं मेरे इस नवाचार से गाँव में भी फ़र्क पड़ा है कि लोग अपने घरों में डस्टबिन रखने लगे हैं और स्वच्छता के प्रति सजग हो गए हैं।
लक्ष्मी पोर्ते की सफाई की मुहिम से स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे भी काफी प्रभावित हैं।
मैम बोलती हैं कि स्वच्छता रहना चाहिए और गंदगी नहीं फैलाना चाहिए।
अच्छा जब आप यहाँ से सीख कर जाते हो तो घर में बताते हो सबको?
एस एस मम्मी पापा जी से बताते हैं कि मेरी मैम ने ये सिखाया है।
क्या करते हो आप लोग घर में?
स्कूल में गंदगी नहीं फैलाना चाहिए और घर में भी गंदगी नहीं फैलाना चाहिए। मेरी बहन मेरी बहन है, उसको भी मैं यही सिखाती हूँ। और मेरे पापा आते हैं तो मैं उस, उनको भी बोलती हूँ, पापा जी, तुम हाथ नहीं, हाथ धुल ले करना, फिर खाना खाया करना।
केंद्र सरकार के मिशन सफाई से बहुत पहले ही लक्ष्मी पोर्ते अपने गांव में सफाई का संदेश सबको दे रही हैं। उनकी कोशिशों का ही असर है कि सहजपुरा का तकरीबन हर नागरिक उनसे प्रभावित है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।